हेलो फ्रैंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे सिपजर Arq Dasharam के बारे में, जिसका मुख्य यूज़ लिवर की बीमारी और मोटापे को ठीक करने के लिए किया जाता है। साथ ही इसके और भी फ़ायदे हैं जिनके बारे में हम आगे वीडियो में जानेंगे, इसलिए संपूर्ण जानकारी लेने के लिए वीडियो को पूरा देखें और यदि अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि आपको इस चैनल पे देसी जड़ी बूटियाँ और आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स के बारे में जानकारी मिलती रहेगी। दोस्तों, Arq Dasharam सिपजर कंपनी द्वारा बनाया जाता है, जो कि जी एम पी और अन्य प्रमुख संस्थानों द्वारा प्रमाणित है और बेस्ट प्रोडक्ट मार्केट में लाती है। अगर फ़ायदों की बात करें तो सिपजर Arq Dasharam का मुख्य यूज़ लिवर की बीमारी और भूख ना लगना जैसी समस्याओं में किया जाता है। इसके साथ मोटापा और सूजन की बीमारी के इलाज के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है। सिपजर Arq Dasharam वजन घटाने में सहायता करता है और सामान्य स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल और एंटीपेशिस गुण भरपूर होते हैं। सिपजर Arq Dasharam शरीर में कमजोरी और थकान की मुख्य समस्याओं जैसे खून की कमी को भी पूरा करता है, जिससे रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। साथ ही तनाव को कम करने में भी मदद करता है। सिपजर Arq Dasharam दिल और दिमाग की सेहत भी बरकरार रखता है। सिपजर Arq Dasharam का सेवन शरीर और त्वचा दोनों के लिए फ़ायदेमंद होता है। यह एनर्जी से भरपूर होता है। जिन लोगों को दिन भर कमजोरी और थकान महसूस होती है, उन्हें सिपजर Arq Dasharam का सेवन जरूर करना चाहिए। सिपजर Arq Dasharam रक्त को शुद्ध करता है और ऊर्जा को बढ़ाता है। दोस्तों, यह तो थे सिपजर Arq Dasharam के कुछ फ़ायदे। यदि आप इसके बारे में अधिक जानकारी लेना चाहते हो तो नीचे दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो। यह पूरी तरह से आयुर्वेदिक है, इसलिए सही मात्रा में लेने से कोई भी नुकसान देखने को नहीं मिलता है। बट यदि फिर भी आपको कोई साइड इफ़ेक्ट दिखे तो तुरंत ही इसे लेना बंद कर दें और अपने डॉक्टर से मिल लें। अगर डोज की बात करें तो दस एम एल दिन में एक बार ले सकते हो या फिर किसी वैद्य हकीम की सलाह से लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। दोस्तों, सिपजर Arq Dasharam को स्क्रीन पे दिए गए पोर्टल्स में से किसी से भी खरीद सकते हो, क्योंकि यह सभी हमारे सेलिंग पार्टनर हैं। और वीडियो अच्छा लगा तो Like और Share ज़रूर करें। गुड बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।